सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो उत्तर प्रदेश के सभी कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको बता दें कि योगी जी के द्वारा सभी स्टूडेंट्स को टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण किया जा रहा था और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के पास मैसेज आ चुका था कि उनको टैबलेट और स्मार्टफोन मिलने वाला है और बहुत से स्टूडेंट्स को टैबलेट और स्मार्टफोन मिल चुका था। लेकिन अब आचार संहिता लगने के बाद सभी स्टूडेंट्स में ये कन्फ्यूजन है कि अब उनको टैबलेट या स्मार्टफोन मिलेगा नहीं मिलेगा। तो आपको बता दें कि अब आपको टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण नहीं किया जाएगा। आचार संहिता लगने के बाद आपको टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण नहीं किया जाएगा और इसकी पूरी जानकारी ऐसा क्यों किया जा रहा है ये सब हम आपको इस वीडियो में लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं कि आपको टैबलेट या स्मार्टफोन दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। तो इसीलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंच सकें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि बस्ती में टैबलेट और लैपटॉप बांटने पर प्राचार्य के खिलाफ मुकदमा दर्ज। उत्तर प्रदेश में बस्ती जिले के कोतवाली थाने की पुलिस ने टैबलेट व स्मार्टफोन बांटने के मामले में अंबिका प्रताप नारायण पीजी कॉलेज के प्राचार्य एवं अन्य कर्मचारियों के विरुद्ध आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का मुकदमा दर्ज कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि आचार संहिता लग चुकी है, फिर भी बस्ती जिले में टैबलेट और स्मार्टफोन बांटे गए, जिसके बाद जो अंबिका जी हैं उनके ऊपर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस अधीक्षक आशीष श्रीवास्तव ने मंगलवार को बताया कि अंबिका प्रताप नारायण पीजी कॉलेज के प्राचार्य व अन्य कर्मचारियों की ओर से बच्चों में लैपटॉप और टैबलेट वितरण किया जा रहा था, जो नियम के विरुद्ध है। इन लोगों के खिलाफ आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का मुकदमा दर्ज किया गया है। तो आप ये न्यूज़ देख के साफ-साफ समझ ही गए होंगे कि अगर अब टैबलेट या स्मार्टफोन बटे तो ये आचार संहिता का उल्लंघन होगा। और ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जो टैबलेट और स्मार्टफोन है उस पर आपको पता ही होगा कि मोदी जी और योगी जी की तस्वीर लगी है, जो कि आचार संहिता के तहत वो अपना प्रचार नहीं कर सकते, जिस कारण ये टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण अब बंद किया जा रहा है। और अब आपको टैबलेट और स्मार्टफोन कब दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह की जो भी अपडेट्स हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching this video.